नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ वैशाली और आप देख रहे हैं Khabri Madhya Pradesh. चलिए चलते हैं आज की खबरों की ओर।
मुख्यमंत्री ने दी होली पर सौगात। मध्य प्रदेश में एक अप्रैल से सभी औद्योगिक एवं असंगठित श्रमिकों को 25 प्रतिशत अधिक मजदूरी मिलेगी। सभी औद्योगिक एवं असंगठित क्षेत्र से जुड़े ट्रेंड अनट्रेंड श्रमिकों का मेहनताना 1 अप्रैल 2024 से बढ़ जाएगा। राज्य शासन ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं। उल्लेखनीय है कि साल 2014 के बाद प्रदेश में पहली बार मजदूरों का मजदूरी का पुनर्निरीक्षण किया गया है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के मार्गदर्शन और श्रम मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल के प्रयासों से श्रमिकों के कल्याण के लिए की गई यह ठोस पहल है। शिक्षक भर्ती के चयनित अभ्यर्थियों ने किया बीजेपी कार्यालय का घेराव। मध्य प्रदेश के चयनित शिक्षक मंगलवार को अपनी नियुक्ति और पद बढ़ाए जाने की मांग को लेकर भाजपा कार्यालय का घेराव किया। प्रदेश भर के सैकड़ों की संख्या में आए इन अभ्यर्थियों ने भोपाल स्थित भाजपा कार्यालय में बाहर धरना प्रदर्शन करते हुए नारेबाजी भी की। प्रदेश में शिक्षकों के पैंतीस हजार पद खाली हैं। दो परीक्षाएँ पास करने वाले योग्य उम्मीदवार भी पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हैं। इसके बावजूद पद नहीं भरे जा रहे। एमपी में कांग्रेस को आज फिर लगा तगड़ा झटका। लोकसभा चुनाव से पहले एमपी में कांग्रेस को फिर झटका लगा है। पूर्व सीएम कमलनाथ के गृह जिले में कांग्रेस को बड़ा नुकसान हुआ है। चौरे के पूर्व विधायक गंभीर सिंह ने अपने 40 समर्थकों के साथ बीजेपी ज्वाइन कर लिया है। इसके साथ ही कांग्रेस चिकित्सा प्रकोष्ठ के कई डॉक्टर, जनपद अध्यक्ष कंचना उइके, जनपद सदस्य क्रांति उइके और ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष रामजी उइके समेत कई कार्यकर्ताओं ने बीजेपी ज्वाइन किया है। Janvi society for social welfare Bhopal द्वारा प्रथम विमेंस प्राइड अवार्ड्स का आयोजन आज। Janvi society for social welfare Bhopal द्वारा राजधानी भोपाल के रविंद्र भवन में प्रथम विमेंस डे प्राइड अवार्ड्स का आयोजन दो चरणों में 13 मार्च 2024 को किया जा रहा है। आयोजन का प्रथम चरण शाम साढ़े पाँच बजे से आरंभ होगा, जिसमें अनेक सांस्कृतिक प्रस्तुतियों का दर्शक आनंद उठा पाएँगे तथा द्वितीय चरण एवं मुख्य चरण जो कि शाम सात साढ़े सात बजे से लेकर आरंभ होगा, जिसे बॉलीवुड की सुप्रसिद्ध अभिनेत्री एवं पूर्व Mrs World doctor Aditi Govitrikar women's pride awards की समस्त सम्मानित महिलाओं का मंच पर सम्मान करेंगी। समस्त अतिथि एवं सम्मानित विभूतियाँ महिला सम्मान, स्वास्थ्य और सशक्तिकरण पर मंच से अपने उद्गार व्यक्त करेंगी।
राजा भोज एयरपोर्ट को मिला कस्टम का दर्जा। भोपाल के राजा भोज एयरपोर्ट को अब इंटरनेशनल स्तर पर एयरपोर्ट माना जाएगा। सरकार ने गजट नोटिफिकेशन जारी कर कस्टम एयरपोर्ट का दर्जा दे दिया है। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड ने गजट नोटिफिकेशन जारी कर भोपाल एयरपोर्ट पर विदेशों से आई उड़ानों से सामान उतारने और चढ़ाने की दृष्टि से कस्टम एयरपोर्ट बनाने की अनुमति प्रदान की है। इंटरनेशनल उड़ानें शुरू करने के लिए कस्टम का दर्जा मिलना जरूरी होता है। यहाँ दर्जा मिलने के साथ ही Bhopal airport Raja Bhoj international airport बन जाएगा।
जुड़े रहिए Khabri के साथ, क्योंकि Khabri की है हर खबर पर नजर।